अरे ओ शामभा जी सर्दार फिजिस का पेपर है हां सर्दार डरने का नहीं मैं नाम रखोन सी आपको बिल्कुल सिंपल एंड इजी कॉंसेट वाले चेप्टर को धूम मचा देना आपने को जिसमें फुल में से फुल स्कोर करीने हो तो लेक्ट सी स्टार्ट करते हैं फ़र्स एंघ्टि को बहें तो अपने को बताना है तो अपने को एक सिंपल लेजी फॉर्मला यहां पर पूरे चेप्टर में ए वी-सीवाला फॉर्मला जिसको हम बोलते हैं BC is equal to क्या होता है मेरे भाई E, क्या होता है BC is equal to E अब यहाँ पर अपने को decide है कि B और E तो होगा नहीं options को eliminate करते है अब यह दो options में confusion है थोड़ा सा basic IJK, JKI यह आपने पढ़ा ही होगा cross product बस यहाँ पर रहो ही BC is equal to क्या होता है E, तो B cross C क्या होगा E C cross E क्या होगा B यह वाला sequence इदर चलेगा फिर यह sequence चलेगा और फिर यह चलेगा मतलब E पहले आएगा फिर cross B आएगा equal to क्या हो जाएगा C इसका मतलब answer क्या होगा हमारा C next question पर चलते हैं the electric field of electromagnetic wave यह आपने कोई equation दिया इसका दिया भाई electric field का यह दिगा मतलब electric field और के इसमें दिया है electric field x-axis में बड यहाँ पर wave क्या दिया रहा है k w k z अगर आपको sin omega d plus k z दिया है तो omega d तो क्या बताता है face और यह बाद बाला क्या दिखाता है wave की direction और क्या दिखा भाई z z और के तो wave नम्मर और z क्या है wave की propagation direction इसका मतलब first portion in which direction in the wave propagate तो क्या दिखाता है भाई z यह देखो z answer next in which direction does the magnetic field पोसले अब जब x न एलेक्टिक फिल्ट है z में क्या होगी हमारी wave तो three dimension होता है यह अगर x एलेक्टिक फिल्ट को सो कर रहा है और z क्या सो कर रहा है wave को मतलब speed या भी बोल सकते है तो बचा वाला क्या है y कैसो करेगा भाई मेरा इख magnetic field को तो इसका मतलब किधर magnetic field प्रोगेट होगी तो magnetic field by axis में प्रोगेट हो रही next question right to characterist नियोज octomagnity wave कोई भी characterist रिख तो कहे राईए कहाँ इसको medium की requirement ही होती जैसे light को होती है same wave करता है और यह ABCD वाला formula जो पढ़े होने BC is equal to A भी लिख सकते हम और जितनी भी है properties x-ray बगरा जिनकी जो प्रोपर्टी वो उसमें से कोई रिख सकते है next question choose the current option wavelength of different part of electromagnetic spectrum मतलब यह उसी chapter का है understanding है तो electromagnetic wave को पुरा चार्ड याद रखना आपने को types of waves कितनी type की होती है waves total seven type की first की होती है gamma gamma का representation से नहीं होता है gamma ray और gamma कैसा बाई जैसे दिखता है उसके जश्ट बात के आएगा भाई A1 से दी में तो UV आएगा UV ray फिर third क्या होगा हमारा भाई X ray sorry gamma के पहले gamma बाई जैसे दिख रहा बाई के जश्ट पहले आता X और X के पहले के आएगा भाई UV ray तो gamma X ray 3 UV और इसकी wavelength सबसे खाम होती gamma की सबसे अधी किसकी होती है radio wave की तो इसका मतलब और fourth number पे अपने को याद रखना visible ray fifth number पे infrared visible ray जिसे हम TV दिखते है infrared मतलब remote बगिरा में जिख करते है और sits होगा हमारा microwave इस तरीकिस अपने को 7 याद रहना है फिर से एक बार देख लो gamma मतलब by जैसे symbol है मतलब by फिर उसके by के पहले just के आता है X आता है और X के just पहले के आता हुग यह तीनों sequence याद हो गया last वाला radio wave sequence याद होना चाहिए fourth number visible visible ray के बाद इंफ्लरेट और इंफ्लरेट के बाद के बाद के बाद माइक्रोवेव सबसे काम wavelength किसके होती है gamma की सबसारी किसके होती है radio की और visible ray में कित्ती colors होते है 7 7 colors होते है तो इसकी wavelength किसा है कि minus 7 meter ऐसा है रख लिए frequency की बाद करते है frequency just wavelength की opposite होती है इसकी wavelength काम है frequency सबसाद होगी 10 to power 23 इसकी होगी 10 to power 9 क्योंकि इसकी wavelength आ रहा है तो frequency कम होगी और इसकी 7 है तो इसका double क्यों होता है 14 14 हर्स हो जाएगी काम खता तो अब यहाँ पर पूछ रहे कि spectrum में wavelength से related देख रहा है अब इंफ्रारे नीजिया तो visible होगा visible के फिर के आएगा हमना x-ray तो इसका मता हमारा c option सुझाएगा बस इसको याद रख लेना काम खताम यह लगाड आला तो light signal आला next question identify the part of electromagnetic spectrum which is next to the lowest frequency end of the visible visible ray के next कौन सा lowest होगा तो अपने को मालूम है उपर से आते है तो frequency क्या होती है decrease होती है तो visible के बाद कौन सा आता अपना इंफ्रारेट तो इंफ्रारेट आएगा भई अपने इंफ्रारेट next question produced by bombarding of metal target by high energy electron fission energy reaction of fission में क्या है क्या मिलता भई तो उसमें बताया है x-ray और x-ray बताया है तो x-ray का use कहां पार है crystal lecture में और deduction of friction in bonds में next chapter बटा dual nature of light इसमें उनली तीन बात है plants Einstein और deep rocket ठीक ही उसी पर based question आते है देखके हैं अपर first the energy of photon wavelength 663 nanometer क्या पूछा बटा energy और क्या दिया है wavelength और energy और wavelength में lambda यह equal to h नहीं होता वो frequency होता तब यह वाला formula लागेंगे परना हम simple equal to scy lambda लगा के अपने को h plants constant पता ही होता है 6.62 x 10 to power minus 34 c बटा speed of light होती है lambda गिवन आपने को यह पर किसमें दिया है nanometer में तो इसको किसमें convert कर लेंगे हम किसमें convert करेंगे इसको meter में और nano मतला होता है 10 to power minus 9 इसकी value put करेंगे आपका answer जाएगा c next question बटा हमारा how would the stopping potential for a given photo sensitive surface change first बोल आए the frequency of incident radiation were increased अगर frequency increase करेंगी तो stopping potential क्या होगा तो हमने पढ़ा है Einstein photo electric equation photo effect electric equation तो क्या होता है हमारा तो आपने यह पढ़ा होगा nc idea kinetic energy is equal to h nu minus h nu not या फिर क्या पढ़ा होगा kinetic energy 1 by 2 mb square equal to h nu minus work function या फिर हम इसको kinetic energy है stopping potential के equal होती है पढ़ लिया हमने और यह हमारा इस तरीके से हमें इसको लिख सकते इसका मतलब यह समझ में हमारा कि stopping potential stopping potential किसके proportional लिख रहा है frequency के stopping potential directly proportional है इसका मतलब frequency increase होगी तो potential भी increase होगा not answer next question intensity of incident radiation more decrease अगर intensity decrease होगी तो इस पे effect ही नहीं करता है intensity से कोई ही आगे आते है next question के पास अपने को एक figure दिया है उसमें फिर से गयर बोल रहा है photoelectric current versus किस पर है voltage और किसमें है current में relation और अपने से पुछा है कि two different materials दी हमने और उसमें हमको क्या intensity identify the pairs of curve or different type or justify your answer बस अपने को curve देखके इसका answers बताना है क्या होता हमारा current और positive voltage तो ठीक है negative वाले voltage को हम क्या बोलते है stopping voltage को क्या बोलते है negative voltage और यहां पर देख रहा है कि one और two का stopping potential क्या है same है और यह three और four जो गया करो उसका भी stopping potential क्या है same इसका मतलब कोई stopping potential यह दोनों किसका है one or two का और यह वाला stopping potential किसका है बेटा three and four का मतलब दोनों का stopping potential same है इसका मतलब one or two की frequency same होगी जिसको हम क्या बोलें की threshold frequency और three or four की threshold frequency क्या होगी same but intensity की बात करो है या current की तो यह भाई जो two वाला है यह two आया और यह four इनका यह current को सो कर रहा है current same होगा current directly professional किसके होता intensity मतलब current intensity professional होते यह दोनों का three or four का current intensity same होगा but stopping potential difference होगा threshold frequency लेग होगा same इसके लिए one or three के लिए भी यहाँ पर current यह अगर i1 यह अगर हम किसके लिए two or four के लिए तो यह वाला current हमार किसके लिए one and three के लिए और जो की थोड़ा सा उससे increase होगा next question पर आते हैं बस इतना सा basic से याद रखना है the momentum of photon wavelength is momentum पुछ रहा है wavelength पुछ रहा है wavelength पुछ रहा है और हमने deep wrongly पढ़ा है क्या पढ़ा है momentum is directly proportional to 1 upon lambda जिसमें voltage और current में graph दिया है और अपने को AVCD में से पूछ रहा है कि examine the figure और एक case study वाला question case study आती है उससे no tension लेना है वो तो और easy हमारे लिए first beach light beam has the highest frequency highest frequency बोल रहा है मैंने आपकी बताया कि जिसका stopping potential जादा उसकी frequency high तो stopping potential negative होता है negative sign दिया है stopping potential सब जाद है किसका होगा बिटा B का तो उसकी frequency भी क्या होगी उसी B की जादा होगी इसका मतलब answer किस क्या होगा B का next question which light beam has the longest wavelength longest wavelength किसका होगा बोलते है जिसकी frequency काम उसकी frequency वो उसकी wavelength साहदा तो यहां longest wavelength जिसकी frequency कम frequency कम किसकी दिख रही बिटा जो सबसे पांस में रहेगा तो यह वाला C वाला तो इसका answer क्या हो जाएगा बिटा जिसकी frequency कम उसकी wavelength जादा क्योंकि just इसकी opposite next question देखते बिटा which light beam exact electrons with maximum momentum maximum momentum क्या होगा बिटा जादा इसका मतलब frequency जादा किसकी है B की तो उसकी wavelength कम और उसका क्या जाएगा भाई maximum क्या हो जाएगा हमारा momentum तो answer क्या हो जाएगा मेरा भाई third का B option है clear and next what is the effect of stopping potential on increase the frequency of incident beam of light अभी पढ़ा हमने कि frequency and stopping potential क्या होते है proportional होते और कैसे linearly proportional होते है मतलब कौन सा option होते है fourth का first next इसका और में भी दिया आपने को observation related photoelectric effect are incorrect कौन सा incorrect है बटा तो यहां पर आपने को देत रहा है कि large time lag between incident radiation and emission radiation जबकिसे ऐसा हम consider नहीं करते है photoelectric effect पढ़ा होना है तो यह incorrect होगा बाखी सब क्या होगा उसमें याद रखना है saturation current current independent frequency पर depend नहीं करता है saturation current हाँ intensity के proportional होता है और next हमारा current directly proportional to intensity यह लोग complete हो गया आपका और इसमें only 2 चीजे Rutherford model और Bohr model first question देखते हां the atomic number of an atom represent atomic number क्या represent करता है बटा atomic number क्या represent करते है protons करते है यह तो बच्चवाला question बटा next question the diagram for 4 energy level जी अपने को hydrogen atom के लिए और Bohr model और hydrogen atom के लिए और पूचा identify the transition in which the emitted photon will have the highest energy transition पूचा बटा और emitted photon पूचा है ना के orbit के energy level पूचा है emitted photon की transition के लिए highest energy पूचा है तो यहां पर जिसका जाधा gap दिख रहा है बटा यह देखो यह कहां से आ रहा है 3rd से 1 मार रहा है 4 से 3 मार रहा है यह 2 से 1 मार रहा है यहां 3 से 2 मार है यह देखो सबसाद आगा है इसका दिख रहा ना बस उसकी क्या होगी highest energy highest energy होगी transition के लिए emitted photon के लिए next question और अपने को energy के लिए orbital energy find out करना किसी भी orbit की तो क्या होता है total energy का formula equal to minus 13.6 upon n का square where n क्या है number of orbit और इसमें रहता और electron point में और ground के लिए क्या हो जाएगा n बंद देंगे ground के लिए क्या होता है बंद और second orbit के लिए निकालना to run दो और solve कर लो answer जाएगा ऐसे next question देखते बटा the ground state energy of hydrogenator base इतना होते ही बटा अभी कोड़ा हमने any point to one degree minus 13.6 है what is the potential energy and kinetic energy या दरना अपने को potential energy जो होती है वो total energy की double होती है potential energy जो होती है total energy की double और kinetic energy कुछ नहीं होती है potential energy या potential energy को के करना है minus sign बस लगाना है उसमें तो अपने को total energy का विचस्ट formula पड़ा equal to minus 13.6 upon n का scale बट इसमें क्या वोड़ा आपने को बिटा किसके लिए बूच रहा है अगर हमको कोई third यहाँ पर हाँ sorry यह दिया है third excited state अपने वो third excited state है पर वो क्या orbital number क्या होगा एक जादा होगा मतलब n equal to 4 रखना है क्योब ग्राउंड वाला excited state नहीं होगा and on second orbit से excited state start होता है तो third excited state मतलब orbit एक है increase कर दो n equal to 4 करके उसकी total energy निकाल दो उसका double कर तो potential energy निकाल जाएगी और kinetic energy क्या होती है total energy में minus sign का multiply कर दो और लेग दो उसको next question पीटा आप state बहर quantization condition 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 क्या होती है बहर के लिए कि बहर बोलता है कि कोई भी orbit में जो electron revolve कर रहा है तो वह orbit हो आला possible है जिसका angular momentum h by 2 का integral multiple है clear है only those orbits जिसके क्या है angular momentum क्या होगा integral multiple of h by 2 pi इसका मतलब यह L से remote करते है L equal to क्या होना चाहिए n h upon 2 pi next इसी में calculate the shortest wavelength shortest wavelength किसकी होगी बटा जब अगर हमारा जो कहना चाहिए electron infinity से कहना चाहिए किसी भी orbit में आएगा तब जो wavelength होगी वो क्या होगी हमारी shortest wavelength तो मतलब हमको एक जो end हो क्या रखना हमेंसा infinity shortest wavelength और longest के लिए just उपर वाला जो भी अपने को series बोलेगा just उपर वाला अगर हम रखेंगे orbit तो longest देगा और infinity रखेंगे तो हमको क्या देगा भाई वो shortest देगा बस इतना सा याद रखना है formula याद है आपको बन अपन lambda equal to R bracket बन अपन n2 के स्कोर minus 1 अपन n1 के स्कोर इसमें यह वाद ध्यान रखना हमेशा है किसको value put करेंगे इसमें lambda positive आएगा इसको मतलब यहाँ पर हमेशा यह smaller रहेगा और यह क्या रहेगा greater रहेगा next question so that the radius of orbit in hydrogen मतलब यह derivation है भाई hydrogen atom varies as n के स्कोर मतलब R directly जो हमारा nucleus में proton neutron होते हैं electron revolve करता है तो plus और minus की बीच में क्या है अपने first chapter में पड़े है electrostatic में क्या लगता है columns law columns law क्या होता है kq1 q2 upon R का square यहाँ पर proton और electron पर charges same होते तो क्या लिख सकते है kq1 q2 मतलब same same है upon R का square वही फॉर्मॉला है और जब भी कोई revolve करता है तो उसके requirement होती है circular motion के लिए centripetal force और centripetal force क्या होता है Mb का square upon R बस यही provide करेगा अपने पर Mb to square upon R इससे अपने के वी की value निकाल लेंगे और वी की value अपने चो condition बढ़िया भी angular momentum बाली n is upon 2 pi उसमें हम value put कर दीगे तो हमारा किया जाएगा यहाँ पर radius डिरेक्टी कोशनल टू n to square next last हमारा देखते हम energy level of diagram hydrogen atom और अपने को मार्क दाट्रांजिशन ट्रांजिशन लेवल पे series lying in the ultraviolet visible और इंफ्रारेट सबसे लाइन स्रीज देती है हमारी ultraviolet इसके लाबा जितनी भी रेक्स है वो सब क्या देती है इंफ्रारेट इसके बाद हम यहाँ पर इंको मार करना है तो यह ग्रांजिशन की energy बता ही हमको सब electron bolt में यह याद रखना है कि इस पूरे chapter में जो energy की unit है वो electron bolt है और ग्रांजशन के लिए इसके बाद एक्साइट से स्टेट होता है second orbit बट यह वाला second orbit के लिए जो excited स्टेट होती होती है first होती है next next chapter हम देखते है nucleus nucleus में questions जो आते हैं थोड़ो basics अपने को ध्यान देना है radius of nucleus किसके directly professional रुटी होती है mass number के power 1 by 3 के professional होती है next volume जो होता है directly professional होता तो density में अभी just बताया है कि हम पर dependent नहीं होती होती में इसका option के जाएगा independent होगा next question हमारा draw the so the variation of binding energy per nucleon binding energy per nucleon किसको में लेते हैं इसको mega electron bolt में ऐसा function of mass number यह वाला incident में अपने को diagram में पूरा याद हम जाना चाहिए क्योंकि इस से related previous years में बहुत सारे questions आये काफी years में अब यहां पर पुछा है the binding energy per nucleon for heavy nuclei decrease with the increase in mass number तो बेटा अपने को ध्यान रटना है कि middle वस में क्या होता है मतला 56 जो होता हमारा iron जिसका mass number 56 होता है उसके लिए binding energy per nucleon सबसे आदा होती है उससे कम वाले के लिए भी मतलब इसका हम लाइटर मार्स नम्पर यह लाइटर नुक्लियर बोल सकते हैं और heavier nucleon दोनों के लिए क्या होता है अपने binding energy पर nucleon काम होती है इसलिए दोनों unstable होते हैं यह unstable होते हैं लाइटर वाले इसलिए combine होके क्या बन्या जाते हैं नुक्लियर fusion करते हैं और यह heavier भी unstable हो जाते हैं इनके पास binding energy काम होती है तो यह break होके nuclear fusion reaction देते हो फिर से stable होते हैं क्योंकि जिसकी binding energy ग्रेटर होके क्या होगा stable होगा तो यह बस इसी से related यहां पर दिया है और उसका result के बता है इसलिए क्या होते हैं कि increase करने पर mass number increase होगा तो decrease होगा यहां पर gap देहना होगा जीरो 50 अप्रेट बन 50 200 बन 250 आएगा होगा ठीकी नेक्स्ट हमारा question यहां पर डिस्टिंगूट भी निक्लियर fusion क्या होता है तो नुक्लियर fusion की बाद करेंगे यहां पर यहां पर ब्रेक होगे तब भी वह स्टेबल होगे मतलब इंक्रीज होगे यहां पर एक्जांपल 1s1 1s2 1s2 बन रहा है यहां पर फीजल में क्या हो रहा है विटा uranium-92-235 यह तो बिल्कुल अपने को क्या करना है neutron की strike कराना है bombard कराना है जिससे हमको वेरियम और क्रिप्टान बनाना है यह बहुत most important है यहां पर देखने है कि energy क्या है mega electron gold में release होती है next हमारा question आएक रधर फोड वाला है जो previous chapter ने पर यहां पर रधर फोड वाला तो अपने को बहुत ही easy है और इसमें directly हमको क्या करना है मास अपन बॉलिम होता है basic formula मास नंबर को यह लिख देंगे हम और यहां पर बॉलिम क्या होता है 4 y 3 pi r q और radius की अभी हमने पढ़ा है 1 y 3 होता है जिससे क्या हो जाएगा यह यह से क्या हो जाएगा कैंसे नालुक मतलब density depend नहीं करती किस पे mass नंबर पे next question हमारा इसमें आपने को क्या क्या पढ़ना है conductor semiconductor और insulator में difference जिसमें Corbidate energy gap से related balance band और conduction band से related PN Johnson diode और एक rectifier बस सफी सेंट इतना चलिए 1st question करते है an AC source of voltage is connected in series series में अगर AC source connect हो रहा है voltage से with a PN Johnson diode and a load resistor मतलब क्या है भाई यह half wave rectifier और अगर parallel में connect हो रहा है load resistance मतलब वो full wave rectifier the correct option of output voltage across load resistance भी तो अपने को AC source दे रहा है अपने को AC source में full आता है पट एक अपने को series में होला मतलब हाप wave rectifier और हाप wave rectifier में अपने को DC output कैसे मिलता भाई output मिलता अपने को हाप मिलता है मतलब only one direction में आएगा काम कतब यह अपना होगा answer number C next question when an intrinsic semiconductor is doped किसमे trivalent intrinsic मतलब pure उसमें अगर हम trivalent आनीगे तो हमको क्या है semiconductor की four-balance होती ही एक क्या whole बच जाएगा whole मतलब positive और positive मतलब P-type का semiconductor बन जाएगा next question हमारा difference between intrinsic and accepted बिल्कुल pure को क्या होते हैं intrinsic extensive जिसमें हम doped कर देते हैं impurities trivalent करेंगी तो P-type pentavalent करेंगी तो end type next low conductivity होती है इसमें तो हमने इसको किसमें convert करें extensive semiconductor में जिससे conductivity ही हो जाएगा इसमें number of electrons और number of pulse सेम होते हैं बट इसमें same नहीं होते हैं trivalent में हो ज्यादा होते हैं P-type में और end type में क्या होते हैं end मतलब negative negative मतलब electrons जादा महीं next question है हमारा circuit diagram explain करना है अपने को full wave rectifier मतलब यह तो बिलकुल आने आना है full wave half wave rectifier इसको बिलकुल अच्छे से complete कर दो full wave rectifier gives output rectifies voltage तो यह अपन full wave rectifier क्या होते है जिसमें two diodes लगते हैं one diode two diode क्या करता है यह AC source alternate current किसमों करता है rectifier direct current में DC में यहां पर जब half जाएगा तो यह positive or negative है positive जब P से इसको P बोलते हैं ट्रेंगल जैसे होना है यह तंटे को के बोलते हैं जब positive P से connect होता है उसको बोलते है forward wise और forward wise में अपने को current मिलता है जब next जब half जाता है यह वाला portion तब क्या हो जाता है यह change ही जाते है sign यह minus हो जाएगा और इस तरफ क्या हो जाएगा अब यह वाला तो reverse P और N reverse wise होगा बट यहां पर फिर से यह P और यह positive क्या हो जाएगे forward wise और इससे current अपने को क्या बोलता है forward wise जैसे P और N type forward wise कि इसको बोलते हम भाई जब हमारी बैटरी किस से connect हो plus बाला रंडा positive P से connect हो तो उसको बोलते forward wise forward wise तो plus plus repel करते हैं तो यह थार इसको depletion layer को compress करेगा negative negative repel करेंगे तो इसको compress करेगा तो deflation layer की thickness भी decrease होगी और potential barrier भी कहोगा हमारा decrease होगा मतलब C option lower the potential area next question हमारा आता है draw VI characteristics of P एंजंसन डायोड P एंजंसन डायोड में forward wise होता है एक reverse wise उसके लिए V और I में characteristic diagram यहाँ पर यहाद रखना मिली Ampere होता है यहाँ पर यह voltage की बात कर रहे हम तो यहाँ पर forward wise में किदा जाता है उपर जाता है और reverse wise में कहाँ जाता है नीचे और forward wise की voltage को के बोलते है हम नी voltage बोलते है और यहाँ वाले voltage को के बोलते है नेगटिव के कोई टैंशन नहीं है बस इसमें लोड़ी रहती है अर इसमें के रहती है 25 35 इस तरीके से हमारा बैली रहती है जिसकी ऐदी है यह कि आंक बड़ीन की लो ज़िए और breakdown में जो होता है उसको reverse voltage होता है general breakdown voltage होता है फिक inverse voltage होता है और इसकी value क्लिए होती है पहुत लोग होती है और इसकी value क्लिए होती है जर्मिनिया और सिर्रिकान के लिए इसके लिए हाई होती है next question हमारा next आता assessment reason पर जो बहुत easy बाटा इन्सुलेटर the forbidden energy gap is very large बिल्कुल यह पड़ा ही अपने एनर्जी रेवर यह बैलेज में इसमें बैलेक्ट्रों बूल्ट से जादा होती है forbidden energy gap इससे जादा होती है इसलिए इसलिए इन्सुलेटर है और इससे कम किसम होती सेमी कंडॉक्टर में जो होती है और सबसे कम किसम होती है जो हमारा conductor तो यह बात होगी next result the balance electron balance electron है वो क्या होते है tightly bounded होते है इसलिए इसकी forbidden energy क्या होती है हाई होती है तो इसका option क्या हो जाएगा हमारा बहुत हो जाएगा next question हमारा next chapter हम देखते हैं babe optics, babe optics में अपने को ध्यान रखना है कि इसमें questions थो थोड़ा सा concept पर ज्यादा focus करना है देखते हैं first question अपना है using hygen principle, hygen principle आते हैं इसमें reflecting के लिए आएगा या reflection के लिए आएगा reflecting और reflection अपने पढ़ चुक है reflection मतलब angle i equal to angle r prove करना है और reflection मतलब इसमें इसमें प्रूब करना है sin i upon sin r अपने को पहले से answer बता होगा reflection होगा तो यह अपने को क्या खरना है इसके लिए सो करना है तो two incident rates होकर हो और यह दोनों को join कर दो ते हमारा क्या हो जाएगा incident wavefront और जब यह reflection होगा reflection मतलब one medium से second medium के जाएगा तो यहाँ पर raise करके हमारा क्या जाएगा secondary wavefront और इसके बाद हम sin i simple perpendicular upon hypotenuse sin r perpendicular upon hypotenuse लगा दोनों को divide करो sign i upon sign i on k equal यहाँ पर velocity के ratio में जाएगा यह speed के ratio में जाएगा अपना क्या हो जाएगा प्रूफ हो जाएगा next question important habitat next in the wave picture of light the intensity of light related to the amplitude wave में light वाले chapter में intensity और amplitude में के relation होता है simple intensity is directly proportional to amplitude का यह यह इसकर इदर आएगा तो under root में जाएगा तो इसका मतलब कौन सा option हो गया रहता हमारा c next question आता है two current sources light winds of intensity i and 4i super impulse और find करने वीटर ratio of maximum and minimum intensity कि अब maximum or minimum intensity क्या होती है यहां रखकना है तो जहां पर maximum amplitude होगा मतलब वह दोनों सुपर यहां पर यहां पर जो इंटेशिटी वो भी प्लस में आईगी बाट अंडरूट इवन प्लस अंडरूट इटू का गोल स्केर तो यहां पर मैंग्जियम के होगी और मिनीवम की बात आएगी तो माइनस सैन लगाना पर इसका रेशियों कर दीजिए कि वैली पूट कर दो और स्क्रिन के बिट्में डिस्टेंस कैपिटल डी और इसका अपने को फास्ट मिनीमा पूछ रहा है और क्या पूछ रहा है हां फास्ट मिनीमा तो अपने को मिनीमा याद रखने के लिए हां पर क्या रखना है और मल्टिपल होता है लेंडा कैपिटल डी अपॉन इस्माल पर fringe bit पूरता है तो lambda d upon capital D, मत्तब यह वाला same a के हो जाता हमारी fringe bit, ठीक है और इसका यह क्या है, odd multiple ले गटा, next, minima के लिए, find the intensity at a point of young devil's rate के लिए पूछा है, और intensity, जब की intensity find out करना गटा, उसका basic formula होता है, i0 cos square 5i2, और यहां पर 5 क्या है बिटा, face difference, or face difference, find out करने के यहां face difference ना देखे क्या दिया है, path difference दिया, path difference और face difference में के relation, 5 upon 2pi equal to x upon lambda, इससे क्या जाए 5, क्योंकि यहां पर x की value दिया है, x की value मतलब यह दिया है, path difference, इससे क्या जाएगा 5 और height value करोगे तो क्या जाएगी, intensity, next, फिर second case के लिए same निकाल सकते हम, next question, फिर से हम double solution experiment के लिए question आय है, eighth bright fringe और third bright fringe दोनों क्या है, equal है, तब हमको क्या करना भाई, separation distance, मतलब d find out करना है, तो क्या करेंगे हम, fringe width की बात आ रहे, तो lambda capital d upon small d, bright fringe, young double state में क्या बता है, even lambda d upon small d, बोल सकते है, यह लैट कर रहे, तो यह उसका even multiple होता है, और यहां पर dark fringe क्या होता है, odd multiple होता है, क्या two n minus one की लिए सकते है, two n plus one की लिए सकते है, वो debate करता है, आप n कहां से start कर रहे है, next question हमारा, how can the difference it between single slit और double slit, single slit से क्या होता है, diffraction, and double slit M क्या है, उसके छोओता है, interference, so single influencer में होगा double slit में, और single slit में क्यों होता है, टिफ्रेक्षão, इसमें क्या होता है, bright and dark fringe बंकी है, वो कै तो ब्राइट फ्रींज की इंटेंशिटी सेम होती है इसमें इंटेशिटी डिक्री जाती है बस यह एकक्स सेफटर रहता है में हमारा लास्ट इस पार्ट का रहेक्टीक्स है ने अब दिखा है एफर्स पर्स पर्स लीड़ बार अधर फोकल लेंद एफ दा मिनिम्म डिस्टैंस बीट्मिट उब्जेट और एंड रियल इमेज में मिनिमम बिस्टैंस कहां पर होती है। हम कौन के mirror जानते हैं कौन के mirror में जब C पर object रहता है तो C के नीचे ही बनता है और कैसा same size का बनता है एक ही ऊपर बन गया मतलब इनके between distance के होगी 0 तो option के हो जागा हमारा 0 next option बिच of the following pairs of media has the least value of critical angle तो critical angle किसमों होता है तोटल इंटर्प्रेक्शन में total sin Ic is equal to क्या होता है बना कौन है जिसका refractive index हाई होगा उसका critical angle क्या होगा भाई लो होगा तो यहां पर देखेंगे diamond का refractive index हाई होता है तो उसके लिए क्या रहेगा critical angle लो next option बिच of the following will be the same for the reflecting and reflecting अगर हमारा reflection और reflection दोनों में क्या see same रहती है तो frequency यार रखना है बाकी सब क्या होते है changes रहते हैं but frequency always क्या होती है same next देखते हम the refractive index of two media A and B are two and under root two respectively what is the critical angle critical angle कुछ लिया है तो इसमें हम क्या है जब TIR यूज करके जो formula लिखे आते है इसमें क्या लाना आते है इस ने इसला क्या होता है जिसका refractive index उससी का sign की साथ angle equal to next वाले का refractive index उसका sign की साथ angle यह क्या हो जाए critical angle और next वाले क्या होना चाहिए 90 degree तभी वो क्या होगा इस incident angle को हमके बोलेंगे critical angle तो इससे हम solve कर लेंगे next हमारा question अब कौन के mirror में virtual image बोलती है virtual image मतलब होगी कुन सी position होगी six number की position होगी है अगर object अहां पर रहेगा pole और focus के between रहता है pole और focus के between तो हमारी image कैसे बनती है find the focal length of mirror अब यह twice enlarged मतलब क्या दिया भाई magnification मतलब magnifying magnifying का मतलब m given है m given है मतलब m क्या दिया है जैसे object का double हो गया इसका मतलब क्या हो गया size हो गया तो ह हो लगा हो यह simply हम क्या बोल दिंगे twice मतलब 2 m और virtual के लिए क्या होता है positive virtual image हमेंसा erect होती है उसके लिए M positive होता है real image हमेंसा inverted होती है उसके लिए M क्या होता है negative जब यह हमको M पता है तो हमके लगा सकते है इससे भी find out कर सकते जिससे focal length निकाल लेंगे क्यों mirror formula जब युश करी one upon m2 to one upon u plus one upon u इसमें क्या लगने वाला वही यू तो given है भी अपने को चाहिए तो हमें यह magnification से and minus v upon u अलब नहीं से magnification अपना भी find out करने को उससे क्याने की focal length next question by how much distance should be object displaced and in what direction in order to get two times a large real image real image का बंती बिटा real image हमारी और large का बंती जब हम C के आगे रहते है तो image हमारी C के पीछे बंती है और कैसी बंती है large size की बंती है इसका मतलब यह C के आगे रहेगी तो focal length अपने को पता ही है अब और क्या double बोल रहा है और real बोल रहा है real image में बता है inverted होती है और उसके लिए magnification क्या होता है negative उससे solve कर लेंगे इस से धीक value और solve करके क्या जाएगा हमारा मही U हो जाएगा object distance और इसको यहां पर हम कितना display कर रहे हो solve कर लेंगे next portion आता है glass prism की बात कर रहा है prism है मतलब prism में अपने को क्या derivations आते रहता है important है prism के लिए minimum deviation के लिए derivations कोच रहा है अपने को prism handle तो यह होता है इस तरीके से prism गोना देंगे incident ray reflected ray फिर यह क्यों जाएगे हमारी emergent ray तो यह हमारा deviation होता है इसको find out करना है derivation है बहुत easy है तो क्या करेंगे simple हमको minimum deviation to i-e होता है अगर हम जब proper solve करेंगे तो और उसके आज हम minimum deviation की position में to r equal to क्या होता है a तो इसका मतलब r equal to क्या हो जाएगा a by 2 इसमें इसला लगाएंगे sin a upon sin r और उसमें i की value यह इस वाले formula से put कर दो sin a plus delta minimum y2 और r की value a by 2 value put करो answer है जाएगा next question हमारा फिर से इससे related question आते है numerical या तो derivation आया तो numerical प्रिस में इन्ही रिफ्रेक्ट्रेक्ट्रेक्स अपने को गिवान है यह डाइग्राम की वान है और the real the angle of incident incident यह वाला इंगल बूच रहा अपने को यह सेकेंड शर्पेंट रहा रहा है इसको तो क्या होगा भाई, आई की value अभी रखा था हम ने, इस वाले formula में, A plus delta minimum by 2, यह तो given है, पर delta minimum कैसे find out करते है, delta minimum के formula होता है, एक और होता है, जब reflect to index दिया है, delta minimum is equal to A bracket में n-1 या mu-1, A का है, present angle N का है, reflect to index, reflect to index की value यह उससे solve करिएगा, तो यहां पर क्या जाएगा, 60 degree, और यहां पर क्या होगा, 1.414, under root 2 की value उसको solve करेंगे, तो जाएगा किता 30, तो यहां पर 30 लग देना, यह solve कर लेना तो क्या जाएगा हमारा angle of incident, minimum deviation के फिर से बोही formula है, फिर से value पुट करेंगे, आपका answer जाएगा, बहुत ही से, next, power of lens तो reciprocal of focal length को क्या बोलते हम, power of lens के आइडरी डायोक्तर, deduce, deduce करदा हमको combined focal length बाला formula ही, 1 upon m equal to 1 upon 1 plus 1 upon 2, 2 lens को combine कर दो, यहां object रहेगा, first image जो बनेगी वो i1 बनेगी और second वाले के object की तरह बियाद करेंगे और final image यह हो जाएगी, तो अपने को क्या करना बस lens formula यूज करता है, 1 upon i equal to 1 upon v minus 1 upon u, first वाले के लिए f1 यूज करेंगे बन अपन f1, image इसकी यह बन रहे है v1 और object यू रहेगा, same, ऐसे हम second lines के लिए use करेंगे बन अपन f to equal to, बन अपन b minus बन अपन v1 यह फस्ट वाले की जो image को second के लिए object की तरह बियाद करती है, इसको दोनों को add कर देंगे, add कर देंगे तो हमारा combined focal length यह इस तरीके से solve करके आ जाएगा, तो यह बाला जैसे के वैसी हो जाएगा, बन अपन b, minus बन अपन यू को के लिए सकते हूं है, बन अपन है, यह इसका मतलब क्या होगा है, pro, next question हमारा, optical instrument, यहाँ पर यह compound microscope और astronomical telescope बहुत important portion है, यहाँ पर भाई अपने को दिया है, इसमें astronomical telescope और compound microscope दोनों में होते हैं, तो आपन देखींगे कि भाई, जिसकी focal length कम होगी, तो इसका मतलब हो क्या होगा हमारा, उस हिसाप से अपन यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर objective lens की power दिये 100, तो इससे हम क्या डिकाल सकते है, focal length और eye lens की focal length डिकाल लेंगे, तो हमने देखा कि objective lens की focal length क्या है, तो object lens का image plus eye lens का focus उनका addition होता है, और उससे solve करेंगे, फिर हम इसमें lens formula यूज़ करके पूरा solve कर देंगे, हमको क्या पूछा, next calculate the magnification, magnification तो upon microscope के लिए क्या होती है, minus d upon u, और infrared image formation के लिए d upon f, value put करेंगा, answer आजाएगा, यह जहाँ डखना है, compound microscope में, objective lens small होता है, focal lens भी small होगी, eye lens की होता है, large होता है, और lens भी क्या होगा, large size, next आता है astronomical telescope का ray diagram, astronomical compound का just opposite होता है, objective lens large size का, eye lens small size का, next question आ रहा है, you have three lenses दिये हैं और उनकी क्या दिये भाई, powers दिये और aperture दिये, और अपने को बताने हैं कि कौन से objective lens लिये जाया और कौन सा eye lens लिये जाया और astronomical telescope बनाने, तो अपने को ज्यान देना है, जिसकी power जादा, तो उसकी focal length क्या हो जाएगी भाई, कम, तो इसकी power कम है, तो यहां पर objective lens large size का है, तो 3D power वाला मतलब इसकी focal length जादा है, तो इसको objective lens ले लेंगे, और इसको क्या लेंगे भाई, eye lens क्योंकि power जादा है, तो उसकी वो क्या हो जाएगी अपनी, कम हो जाएगी, ठीक है, और अपने को क्या है, इसका जो कहना चाहिए formula होता है, तो minus fo upon fe होता है, resolving power की बात करेंगे, तो d upon 1.22 lambda यह formula होता है, d क्या है diameter of aperture, और lambda क्या है wavelength, अब next, जो पार्ट है, उस पार्ट में आप 1 to 7 पूरी तरीके से complete कर लेंगे, उसको जरूर देखिएगा, best of luck.